निम्रोलोजी के अंसार ए नाम वाले लोगों की भविश्यवाणी में क्या क्या ख्यासियत बाते होती हैं हम ए लेटर से स्टार्ट होने वाले नामों के बारे में उसके चरित्र प्रतिभा और संभावित जीवन पत के बारे में आसानी से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं निम्रोलोजी में A is a present of one number वन जो होता है वहाँ सूर्य का number होता है जो उसे inherent leadership quality देता है ambitions को बढ़ाने में मदद करता है ऐसे बहुत सारे चीजें हो सकती हैं जो A number वालों की quality को दर्शाता है वैसे A नाम से start होने वाले का रासी मेश रासी होता है जो मंगल ग्रह को present करता है और इसका number होता है 9 जब हम 1 प्लस 9 को जोड़ते हैं तो total होता है 10 जो फिर से 1 को present करता है अर्थात A number वाले जो होते हैं वो कैसे होते हैं इसके बारे में आप जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं A number वाले की खास बाते क्या क्या होती हैं इस प्रीचल वर्ड में आप सभी कहार्दिक स्वागत अगर अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज इस चैनल को जरूर सस्क्राइब करें ताकि इसी तरह की जानकारी आपको प्राप्त हो सकें बेल आइकन को दवाना बिलकुल ना बोलें पहली बात ए नाम वाले लोगों के अंदर इनहेंट लिडर्शिप कॉलिटी पाई जाती है ए अक्छर का सम्मन्द वन नमबर से होता है वन इस अपरजेंट आप दे सूरिय और ए नाम वालों का मेस रासी से कॉंटेक होता है अर टेन नमबर होता है जो फिर से वन को प्रजेंट करता है अर्थात इन लोगों के अंदर एक जबरदस्त लिडर्शिप कॉलिटी पाई जाती है यह अपनी स्वसंत्र नेत्वित गुणों और अग्रणी भावनाओं का प्रतीक माना जाता है जिन वैक्तियों के नाम में ए का स्टार्टिंग लेटर होता है वहाँ स्वभाविक रूप से नेत्वित की भुमिका की ओर अकर्शित होते हैं उसके अंदर नेत्वित का गुण जबरदस्त पाई जाता है और यह वैक्ति अपनी भावनाओं में मजबूत को दर्शाता है इन लोगों की भावनाएं बहुत स्ट्रॉंग होती है दूसरी बात एंबिसन एंड डिटर्मिनेशन ए नाम से स्टार्ट होने वाले लेटर में महात्व कांचाय और दिर संकल्प का गुण जबरदस्त पाई जाता है एसे सुरू होने वाले नामों में एक प्रेरिक सकती होती है जो उन्हें चुनावती पू अपने आपको मजबूत पाते हैं तिसरी बात इनोवेशन थिंकिंग ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोग कुछ ना कुछ नया चीज जरूर सोचते हैं उसके अंदर क्रियेटिविटी थिंकिंग एबिलिटी बहुत अधिक पाई जाती है उन लोगों की मौलिक सोच और क् होता है ए नाम से स्टार्ट होने वाले वैक्टियों की मासिक सकरात्मकता सकती अधचनात्मक सकती अधुति और आपराम बरागत तरीकों से समस्याओं को निप्टाने की जहमता को दर्शाता है चौती बात इनिसेशन एड एक्षन ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोगों की निर्णाय जहमता जबरदस्त होने के कारण किसी भी चीज में तेजी से निर्णाय लेकर कारवाही कर सकते हैं वा अपनी च्छमताओं का जबरदस्त सक्री रूप से उप्योग करते हैं किसी भी प्लान को बना कर बहतर रूप से एक्जीक्यूट करना ए नाम वाले को बहुत अच्छे से आता है और वा अपने आसरों का इंतिजार करने के बजाए नए नए आसरों को उत्पन्ना करते ह जिससे उन लोगों के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस, मोटिविशन और अपनी च्छमताओं के उप्योग करने की सक्ती जागरित हो जाती हैं सेल्फ एक्स्प्रेशन ए नाम वाले लोग के अंदर आत्म अभिवेक्ति की त्री आवसक्ता को दर्शाता हैं ए नाम वाले से उत्पन होने वाले लोग बोलने, चालने, रचनात्मक, कला जैसे विभिन्न छेत्रों के गुनों में अपने विचार और भावनाओं को व्यक्त करने में पूर्णता प्राप्त करते हैं अर्थात इन लोगों की कॉमुनिकेशन इस्किल जबर्दस्त होती है इंडिपेंडेंट ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोग अपने आपको सोसंतर रखना ज्यादा अच्छा समझते हैं वे अपनी स्वायत्तता को अधिक महात्यों देते हैं और सोसंतर रूप से निर्णाय लेकर अपना रास्ता स्वायम बनाते हैं अपने रास्ते में स्वायम काम करना पसंद करते हैं या उसकी छमता को दर्शाने का संकीत देता है साथ भी बात कॉन्फिडेंस ए नेम से स्टार्ट होने वाले लोगों के अंदर स्वाभाविकता नेतित गुन अक्सर आत्मिश्वास में तब्दिल हो जाता है ए नाम से सुरू होने वाले लोगों के अंदर आत्मिश्वास कूट-कूट कर भरा हुआ होता है वहाँ अपने आत्मी स्वास के कारण बड़े से बड़े कारे को असानी से कर पाते हैं या उसके अंदर एक positivity को दर्शाने का कारे करता है जो किसी भी चुनोती से लणने और निपटने में सक्षमता को दर्शाता है आठवी बात दिर्ड इच्छा सकती ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोगों के अंदर दिर्ड इच्छा सकती जबर्दस पाई जाती है किसी भी कारे को एक बार ठान लेते हैं तो वह अंतिम तक उस कारे पर जब तक सफलता हासिल ना हो जाया तब तक उस कारे में लगे रहते हैं और अंतिता सफलता को प्राप्त कर लेते हैं नवी बात औरिजनालिटी ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोगों के अंदर एक मौलिक औरिजनालिटी पाई जाती है जो उसके बहुनात्मक में प्रवितता को दर्शाने का संकेत देता है जिस वेक्ति के नाम में ए लेटर से स्टार्ट होता है उसके जीवन में एक अनोखी दिश्टी कोन और लेक से हटकर सोचने और समझने की च्छमता होती है जो उसकी मौलिकता को बढ़ाता है दसवी बात करेज सहस ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोग किसी भी चुनवती से डट कर सामना करने का सहस रखते हैं ए नाम से स्टार्ट होने वाले वैक्ति किसी भी प्रतिकूल अवस्था को अपने अनकूल बनाने की ताकत रखते हैं वे अपने सपनों के लिए जी जान लगा देते हैं पूरी भाधदुरी और पूरे इमानदारी के साथ अपने कारियों में सफलता को प्राप्त करने का कारिय करते हैं ग्यारवी बात चुनावतियों पर काबू पाने का दिर्ड संकल्प ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोगों के अंदर या पाय जाता है कि वो किसी भी चुनावतियों से लड़कर उन समस्याओं को जड़ से खत्म करने की कोशिस करते हैं जिससे ये व्यक्ति कटनाईयों के बावजूत भी अपने जीवन में सफलता और समरिद्धी को प्राप्त करने की छमता रखते हैं अपने अन्भावों का प्रियोग करके किसी भी चुनाउतियों से लड़कर आगे बढ़ते हैं और सम्रिधी और सफलता उन्नती को प्राप्त करने की छमता रखते हैं बारवी बात ए नाम वाले व्यक्ति पत प्रदर्शक के रूप में जाने जाते हैं अक्सर ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोग अगरणी भावनाव के कारण एक नए छितरों में कारे करने या मोटिवेशन करने का कारे करते हैं या उनके अंदर सकरात्मक पिचारों और जी ना किसी चेतर में उपलब्धी को प्राप्त करके लोगों को मोटिवेशन देने का कारे करते हैं जो उसके जीवन को बहतर बनाने में हेल्प करता है ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोग के अंदर समस्या समधान को उसल पाय जाता है यह चौदी बात है जब भी आप ए यह नाम के वैक्तियों को जानते होंगे या यह नाम के अगर आप वैक्ति होंगे तो आप जरूर इस चीज को आकलन कियोंगे कि ऐसे वैक्ति लोग किसी भी समस्या के समधान करने में सक्षम होते हैं इन लोगों के अंदर विष्टलेस, नात्म, गुण और नवीन सोच पा सकते हैं जो किसी भी समस्या समाधान करने में सक्षम कता को दर्शाता है चौदी बात सकरात्म कुर्जा यह नाम से जुड़े हुए लोग अधिकतर देखा गया है कि यह आसावादी और सकरात्म कुर्जा वाले लोग होते हैं यह वैक्तियों को अपने आसपास मोटिवेट करने का कारे करते हैं या अपने आसपास एक उथल सील या प्रिणा दायक बन कर उभरते हैं जो लोगों के अंदर एक मोटिवेशन का कारे करता है और उन लोगों के जीवन को अपने साथ साथ सुधाने की कुशिस करते हैं जो ए नाम से स्टार्ट होने वाले लोगों की सकर सात्मा कुर्जा को दर्शाता है अर्थात यह समाज के लिए एक बहतर संकेत देनी का कार्यक करते हैं आज के लिए धन्यवाद प्लीज लाइक सेरे और सब्सक्राइब इस चैनल थेंक यू